Good morning to all. आज अपन पढ़ने हैं एब्रीविएशन FULL FORM, जिनका प्रीवियस क्लास के अंदर अपन पढ़े थे डी लेटर तक। आज अपन पढ़ेंगे डी से आगे आगे पढ़ेंगे अपन ई से लेकर के ई, एफ, जी और एस तक। तो कुछ एब्रीविएशन जो एग्जाम से अंदर आते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो सेलेक्टेड एब्रीविएशन जो प्रीवियस क्लास के अंदर, प्रीवियस एग्जाम के अंदर आए हुए भी हैं और नहीं भी आए हुए हैं, उनको एक इनलिस्ट किया गया है, देखिएगा। तो सबसे पहले ईडीडी लिखा हुआ है, expected date of delivery. EDD की FULL FORM क्या है? Expected date of delivery. Next है E F A, essential fatty acid. आपने देखा होगा एक होता है नॉन असेंशियल फैटी एसिड और एक होता है असेंशियल फैटी एसिड। नेक्स्ट बात करते हैं E C F, extra cellular fluid, एक एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड और एक होता है इंट्रा सेलुलर फ्लूइड। तो ये दोनों ही वर्ड आपको क्या रखना है, याद रखना है। नेक्स्ट है E double A, E double A क्या लिखा है, essential amino acid, essential amino acid. E C, E C important है, एग्जाम के अंदर आया हुआ है। एलिजिबल कपल लिख सकते हो या इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव लिख सकते हो, ये एग्जाम के अंदर आया हुआ है। नेक्स्ट है ईसीजी, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम के अंदर आया हुआ है। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी हार्ट की ग्राफिकल रिकॉर्ड किया जाता है। ईईजी, इलेक्ट्रोएनसेफेलोग्राफी, ब्रेन की जो स्टडी की जाती है, ब्रेन का ग्राफिकल रिकॉर्ड लिया जाता है, वो ईईजी से लिया जाता है। तो ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है इलाइजा, इलाइजा है एग्जाम के अंदर आया हुआ है, इंपॉर्टेंट है। एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे, ठीक है, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे, ठीक है। नेक्स्ट है EPI, expanded programme on immunisation, ये भी एग्जाम के अंदर आया हुआ है, expanded programme on immunisation. ESI, employee state insurance. ECPS, emergency contraceptive pills, ये भी एग्जाम के अंदर क्या है, आया हुआ है। नेक्स्ट बात करते हैं E double T, endotracheal tube, endotracheal tube. इसके बाद में ई सी टी, ये एग्जाम के अंदर आया हुआ है, E C T, electroconvulsive therapy. Next है ई एस आर, ये भी एग्जाम के अंदर आया हुआ है।
Erythrocyte sedimentation rate, erythrocyte sedimentation rate, ये ई से रिलेटेड इंपॉर्टेंट है। ऐसे लेटर में ई से रिलेटेड बहुत सारे हैं, बट मैंने आपको यहाँ पे सेलेक्टेड बताए हैं ताकि आप इनको तो याद रखना ही है, ठीक है ना, ताकि इसमें से एग्जाम के अंदर आने के चांस ज़्यादा रहते हैं। अब लेटर एफ की बात करते हैं। एफ के अंदर F A O food and agriculture organisation, food and agriculture organisation. उसके बाद में है F H W female health worker, क्या है? Female health worker. उसके बाद में F A N C fine needle aspiration cytology. उसके बाद में एफ पी फैमिली प्लानिंग। उसके बाद में है F H R fetal heart rate, F H S fetal heart sound. तो ये फीटल हार्ट साउंड वाला है वो एग्जाम के अंदर आया हुआ है। नेक्स्ट है folic acid F A F R U first referral unit, first referral unit ये एग्जाम के अंदर आया हुआ है। और फर्स्ट रेफरल यूनिट कौन सी है? सी एस सी है। फर्स्ट रेफरल यूनिट कौन सी है? सी एस सी है। उसके बाद में है F T F T P full term pregnancy. उसके बाद में है F S S follicle stimulating hormone, ये हार्मोन एग्जाम के अंदर आया हुआ है, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। नेक्स्ट बात करते हैं लेटर नंबर जी। जी के अंदर देखो क्या लिखा हुआ है, G F R general fertility rate. Next है G N M general nursing and midwifery, G T T glucose tolerance test, ये एग्जाम के अंदर आया हुआ है, ये इंपॉर्टेंट है। G N R S gonadotropin releasing hormone, ये भी एग्जाम के अंदर आया हुआ है, ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है GOBI growth immunization oral rehydration breast feeding immunization. UNICEF का एक ट्रेजरी थी, इसमें जो मेन फोकस दिया था यूनिसेफ में गोबी के ऊपर ध्यान दिया था। और गोबी की FULL FORM क्या है? Growth hormone oral rehydration breast feeding immunization. ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम के अंदर आया हुआ है। नेक्स्ट बात करते हैं letter number H. S B का मतलब होता है हीमोग्लोबिन, एच I we का मतलब होता है human immunodeficiency virus, S P V human papilloma virus, S C L hydrochloric acid, S B I G hepatitis B immunoglobulin, ये एग्जाम के अंदर आया हुआ है। एस आई वी वाला एग्जाम के अंदर आया हुआ है। H A H F A health for L.
हेल्थ फॉर ऑल और S C G human chorionic gonadotropin, ठीक है ना। एस सी जी का मतलब क्या हुआ, ह्यूमन कोरियोनिक गोनेडोट्रोपिन, ये भी एग्जाम के अंदर क्या है, क्या है, आया हुआ है। तो कुछ आज जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट वर्ड लिए थे उसको आप एक बार याद करिएगा और इसके बाद में नेक्स्ट आपका क्लास आएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।